अरे दोस्तों नमस्कार। आज का जो वीडियो मैं बताने वाला हूं दोस्तों कि 28 साल बाद जिंदा किया गया प्राचीन के जो कहा जाता है ना, <clears throat> प्राचीन काल में आपको बताने वाला हूं कि ज़ॉम्बिया वायरस आज भी कर सकता है बीमार। स्टडी किया गया है उस पर। पिछले साल क्या कहा ना, साइबेरिया से जो 48,500 साल पुराना ज़ॉम्बिया वायरस जो खोजा गया था वह अब भी संक्रमण फैला सकता है दोस्तों। वैज्ञानिकों ने कई महीनों से स्टडी के जांच के बाद यह खुलासा किया है। यानी कि अगर ग्लेशियर पिघलेगा तो ऐसा कई प्राचीन वायरस जो है ना, बैक्टीरिया और पैथोजेंस जैसे नई बीमारियां लेकर आ सकता है दोस्तों। तो समझ सकते हैं कि आज का जो कहानी जो है ना थोड़ी सी फिल्मी है, लेकिन पिछले साल क्या कहा जाता है ना कि सवेरिया में परफॉर्मस्ट, ठीक है, परफॉर्मस्ट से प्राचीन वायरस, एंसीडेंट वायरस खोजा गया था। इतने कम तापमान में हजारों साल पड़े रहने के बाद भी यह सक्रिय था। तो समझ सकते हो कि इसलिए इसे नाम दिया गया है जॉम्बी वायरस। जॉम्बी वायरस एक नाम दिया गया है। अब क्या कहें कि वैज्ञानिकों ने एक खुलासा किया है कि वायरस अब भी संक्रमण फैला सकता है। यह वायरस ने एक कोशिका वाले एक अमीबा को संक्रमित किया है, समझ रहे हैं। तो यह जो जॉम्बी वायरस जो है ना, जानवरों और इंसानों को संक्रमित कर पाएगा या नहीं, फिलहाल वैज्ञानिक ने बता नहीं सकते हैं, बिल्कुल नहीं बता सकते हैं। लेकिन अपनी जो स्टडी में इस बात का दावा जरूर करते हैं दोस्तों कि परफॉर्मेंस के से निकलने वाले जो वायरस जो होते हैं ना, लोगों के लिए भयानक खतरा बन सकता है। परफॉर्मेंस जो मिट्टी में एक ऐसी परत होती है जो कि सर्दियों तक बर्फ में जमी रहती है। उत्तरी गोलार्ध में कहा जाता है ना कि 15% जो हिस्सा जो है ना परफॉर्मेंस है, लेकिन जिस हिसाब से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है उससे परफॉर्मेंस को पिघलने में बहुत ही खतरा है दोस्तों। तो आपको पता था कि रूस में एक सवेरिया नाम का एक वैज्ञानिकों ने पिछले साल बर्फ के नीचे खोजी थी कई प्राचीन वायरल, जो आप वीडियो अभी आप देख रहे होंगे इसमें फोटोज में, जो रूस के एक सुंदर पूर्वी इलाके में स्थित है सवेरिया का एक परफॉर्मेंस के 5-5 अलग अलग प्रजातियां जो 13 वायरस हो, मतलब 13 वायरस को खोजा गया था। आप वीडियो में भी देख सकते हैं, सैंपल कलेक्ट किए गए थे। इसमें से कुछ वायरस जो है ना 48,500 साल पुराना, समझ रहे हैं, 48,500 साल पुराना, तब से लेकर अब तक ये बर्फ में दबे सो रहे थे, लेकिन अब ये जाग गए हैं। परफॉर्मेंस जो है ना, दाबे गए वायरस के सर्दियों में किसी जीव में संपर्क में नहीं आए या किसी जीव के संपर्क में आने से किस तरह से रिएक्ट करेंगे यह बता पाना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों।
तो सभी जो वायरस जो होता है ना, पैथोजेनिक जो यानी कि संक्रमण का खतरा जो है ना, एक्सेस मार्शल यूनिवर्सिटी के एक स्कूल ऑफ the medicine में जीनोमिक्स में बायो इंफॉर्मेटिक्स के प्रोफेसर जिन मेसेल ने वेलवेरी ने कहा कि हमें अभी इन वायरसों को पर और बहुत सी स्टडी करनी है। समय रहने पर इस वायरस को के बारे में स्टडी नहीं की गई थी। भविष्य में जब हम बर्फ में पिघलेंगे और यह बाहर निकलेंगे तब खतरा ज़्यादा बढ़ जाएगा। यह पैथोजेनिक वायरस है, यह तेजी से इंसानों को संक्रमित कर सकते हैं। उनका यही कहना है कि <clears throat> आपको बता देता हूँ कि जैसे पाकिस्तान जैसे कई देशों में कुछ इलाकों में परफॉर्मेंस जो होता है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पिघल सकते हैं। तो तीन वायरस जो नए हैं, एक सबसे पुराना है, इसमें से जो तीन वायरस में सबसे नए जो हैं उनकी उम्र करीबन 27,000 साल है। और इन वायरसों को मेमथ के मल से हासिल किया गया है, बर्फ में जमा हुआ था और इन्हें एक नाम दिया गया हुआ है, मेगा वायरस मेमथ, पिंथोवायरस मेमथ और एक है पेंडोरावायरस मेमथ। ये तीन नाम थोड़ा अटपटा नाम है, ठीक है, आप लोग को मैं रिपीट कर देता हूँ। मेगा वायरस मेमथ है, एक पिंथोवायरस मेमथ है, एक है पेंडोरवा वायरस मेमथ। इसके अलावा बर्फ में मृत मिले हुए थे, मतलब डेथ मिले हुए थे साइबेरियन में। जो भेड़िए के पेट में से दो नए वायरस को खोजा गया था, इनका नाम है पेक मेन वायरस लुपुस और एक पेंडोर वायरस लुपुस है। यह खतरनाक वायरस है दोस्तों। कहा जाता है ना कि जब इन वायरसों की जांच की गई तो पता चला कि ये मिट्टी के पानी में मौजूद सिंगल सेल वाले अमीबा को संक्रमित करते हैं। अगर यह मौका और सही वातावरण मिले तो ये खतरनाक पैथोजन बन सकते हैं, यानी कि भविष्य में बड़े स्तर पर महामारी या संक्रमण फैला सकते हैं। यह अब भी संक्रमण फैलाने को खुद ही रिप्लिकेट करने के सक्षम है, एकदम सक्षम है दोस्तों। कहा जाता है ना ग्लेशियर में पिघलने वाली जो पुरानी जो मिट्टी होती है ना, दबे हुए वायरस को, बैक्टीरिया को बाहर आएंगे तो दुनिया के लिए खतरा बन सकता है, जबरदस्त खतरा बन सकता है दोस्तों, समझ सकते हैं। तो सबसे पुराने जो वायरस का जो रिकॉर्ड बना है, फ्रांस के एक्स मार्शल्स यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने इसे रिसर्च किया है और इन लोगों को साइबेरिया में इससे पहले कि 30,000 साल पुराने वायरसों को खोज की थी, तो यह बात 2014 की है, लेकिन 48,500 साल पुराने वायरसों की खोज कर ली गई है, यानी कि धरती पर मौजूद अब तक सबसे प्राचीन वायरस माने जाने वाले जाएंगे। इससे किसी वर्ल्ड रिकॉर्ड से भी कम नहीं है दोस्तों। तो कोरोना के बाद सब समझ रहे हैं कि कितना बड़ा H3N2 का खतरा है, समझ सकते हैं। तो आपको मैंने ये पूरा विस्तार से इस वीडियो में बताया है कि आप समझ सकते हैं कि जो 48 साल बाद जिंदा किया गया जो प्राचीन में ज़ॉम्बिया वायरस में आज भी कर सकता है बीमार दोस्तों।
तो मैंने सोचा कि चलो इसमें और मैं कुछ इसमें बताना चाहता हूँ वीडियो में आपको, ठीक है। इसमें आपको एक और बताता हूँ कि ज़ॉम्बी वायरस जो है ना ला सकता है कोरोना का खतरनाक महामारी। 48 साल पुराना पीछे जो छिपे थे ना बर्फ के नीचे, जो वैज्ञानिकों ने वार्निंग किया है, समझ सकते हैं कि ज़ॉम्बी वायरस जो है ना ध्रुवों की जमी एक बर्फ जो वायरस में सोए हुए थे, उसे लेकर वैज्ञानिकों ने और बहुत जोर से उन्होंने चेतावनी दी गई है कि वैज्ञानिकों ने कहना है कि अंटार्कटिका और के अन्य जगहों पर बर्फ के जो नीचे जो प्राचीन वायरस में छिपे होते हैं, समझ रहे हैं, उस प्राचीन वायरस में छिपे होते हैं, तो अगर उस इंसानों को संक्रमित फैलाने में कामयाब रहे तो एक बड़ी महामारी फैला सकती है। तो कुछ हाईलाइटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है मैं आपको बताया था विस्तार से। वैज्ञानिकों ने एक ज़ॉम्बी वायरस के खतरों को चेतावनी अलर्ट कर दी है। ये वायरस अंटार्कटिका के बर्फ के नीचे छिपे होते हैं, समझ रहे हैं ना। और तीसरा पॉइंट है कि यह वायरस को जिंदा होने पर बहुत बड़ी महामारी शुरू कर सकते हैं दोस्तों, समझ रहे हैं, बहुत बड़ी खतरे बने हैं ज़ॉम्बी वायरस, समझ रहे हैं। तो वाशिंगटन एक ज़ॉम्बी वायरस को लेकर वैज्ञानिकों ने दी एकदम चेतावनी अलर्ट कर दिया गया है कि वाशिंगटन के एक वैज्ञानिकों ने एक सोए हुए वायरस को खतरों को लेकर चेतावनी दे दी है। अंटार्कटिका के अन्य स्थानों पर बर्फ की चोटियां के नीचे तबाही मचाने वाले जो वायरस दबे हैं ना, the guardians की रिपोर्ट के मुताबिक एक न्यूज़पेपर से पिघलने वाला जो कहा जाता है ना कि मुताबिक पिघलने वाला जो अंटार्कटिका के परफॉर्मर्स जो भी वायरस को निकाल सकता है, उससे उसी तरह से स्थिति पैदा हो सकती है जैसे कि कोरोना काल में देखने को मिली थी कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण बढ़ते तापमान के कारण जो जमी हुई जो बर्फ पिघलने लगी थी, उससे भी खतरा बढ़ गया था। तो समझ सकते हैं <clears throat> कि इस वायरस के जो कहा जाता है ना खतरों से अच्छे से समझने के लिए एक वैज्ञानिक ने पिछले साल साइबेरिया के एक परफॉर्मेंस के लिए एक नमूना कुछ वायरस को फिर से जिंदा किया गया था। यह वायरस जो जमीन से जमे हुए जो हजारों साल बीत चुके हैं, एक्स मर्सिल यूनिवर्सिटी के एक अनुवांशिक जीन मिशेल क्लोरी ने कहा था कि फिलहाल महामारी के खतरों का जो विशेषण जो है ना उन बीमारियों को केंद्रित है जो कि दक्षिणी क्षेत्रों में उभर सकती है और फिर उत्तर में फैल सकती है। उत्तर में उभर कर दक्षिण में फैलने वाली जो बीमारियां है ना, फोकस नहीं है, और वह मेरा मानना है कि यह भूल है। उत्तर में एक ऐसा वायरस है जो कि नई महामारी शुरू कर सकता है, समझ रहे हैं ना मेरा कहने का मतलब। तो आ सकती है बहुत बड़ी महामारी। रॉडर ड्रेम ने एक इरास्मस मेडिकल सेंटर के एक वैज्ञानिक एक मेरियन ने कुपमैक्स के ने भी एक इस पर एक सहमति जताई है और कहा है कि हम नहीं जानते हैं परफॉर्मेंस में कौन सा वायरस मौजूद है, लेकिन मुझे लगता है कि सबसे बड़ा जो जोखिम की गई है वायरस जो ट्रिगर करने की सक्षम जो हो सकता है, एक बड़ी महामारी आ सकती है या कुछ भी हो सकता है दोस्तों, या पोलियो का प्राचीन रूप भी हो सकता है। हजारों वर्ष जो परफॉर्मेंस जो है ना permafrost में दबे रहने वाले बावजूद जीवित वायरस को एक कोशिका वाले जो जीव होते हैं ना संक्रमित कर सकते हैं। इसका प्रदर्शन जो है ना 2014 में साइबेरिया में क्लोवेरी का नेतृत्व में वैज्ञानिक ने एक टीम ने किया था, समझ रहे हैं। तो मिला था उसमें क्या 48,500 साल पुराना वायरस। पिछले साल ना इससे जुड़ी जांच के बाद पब्लिश की गई थी जानकारी, तो पता चला कि 7 अलग अलग साइबेरिया के स्थानों पर कई वायरस संक्रमण फैलने का सक्षम थे और एक वायरस का जो नमूना है जो 48,500 साल पुराना है। क्लोरी ने कहा कि जिन वायरस ने हमने अलग किया था वो केवल अमीबा के संक्रमित करने के सक्षम थे और मनुष्य के लिए कई खतरे नहीं थे। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वर्तमान में ये permafrost के जो जमे वायरस को ऐसा करने के सक्षम नहीं हो सकते हैं। उत्तरी गोलार्ध में पांचवा जो हिस्सा जो है ना परफॉर्मेंस को से ढका है और यह एक टाइम कैप्सूल जैसा है, जैसे कि कोई प्राचीन जीवों के अवशेष को समेत ममीकृत वायरस है, समझ रहे हैं ना। तो मैंने सोचा कि चलो आपको इस छोटे से एक वीडियो को मैं आप थोड़ा विस्तार से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकूं कि जो ये जो वायरस है ना बहुत ही जानलेवा आप लोगों के लिए कर सकता है। जो कि मैंने बताया कि आपको जब भी जो वायरस जो ला रहे हैं ना, जो कोरोना का खतरनाक महामारी जो कहा जाता है, 48,000 साल से छिपे हुए बर्फ के नीचे, जो वैज्ञानिकों ने इसको अलर्ट वार्निंग कर दिया गया है। तो मैंने सोचा चलो एक छोटी सी एक वीडियो आप लोग के लिए बनाता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी तरह वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।